हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल सरकारी नोकरी डेली पोस्ट में दोस्तो आज के स्वीडियो में हम बात करने वाले हैं कार्याले मुख्य चिकिस्ता एवं स्वास अधिकारी जिल्ला बिलासपूर के द्वारा जारी किये गए ऑफिस्यल नोटिपिके यानि कि 36 राजिक के मूल निवासी इन पदों पर आवेदन कर सकते हैं आवेदन आपको ओन-लाइन के माध्यम से करना है जो 15 जून 2022 से फॉम वराना इस्टार्ट हो चुका है जिससे आप समय रहते 30 जून 2022 तक आवेदन कर सकते हैं जिनके ओफिसल वेबसाइट की बात करें हैं इनके पोस्ट डिटेल की बात करें तो यहां पर दिखें MPW के लिए टोटल साथ पोस्ट निकाली गई हैं जिन में के टेगरी वाइज अलग अलग माटा गया है वहीं पर इनके सेलरी की बात करें तो 5200 से लेकर 20200 रुपे तक यानि की 200 ग्रेट पे के आधार पर आ रहे हैं ड्रेसर ग्रेड वन की बात करें तो टोटल 28 पोस्ट निकाली गई हैं जिनकी सेलरी 1900 ग्रेट पे के आधार पर रखे गई हैं और इनके सेक्षड योगता की बात करें बारवी में बायो सब्वेट के साथ उत्रेड होना बंगा गया है साथ में आपके पास मेडिकल कॉंसिल से ड्रेसर के रूप में जीवित मजियन होना नहीं वा रहा है यहां पर इनके द्वारा कुछ नियम और सर्थे दी गई हैं जिसे आप आवेदन करने से पहले जरूर पढ़ लीजिगा जैसे कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए 36 राजिक के मूल निव द्वार ही आवेदन कर सकते हैं इनके एज लिमीट की बात करें तो एक जनवरी 2022 की सिति में कम से कम 18 वर्स होना चाहिए और अधिक्तम 35 वर्स से ज्यादा नहीं होना चाहिए और यहां पर आरक्षित वर्गों को आयू सिवा में छूट दी गई हैं जिसे मिलाकर 45 वर्स से आपके पास जितने भी सेक्षिन व्योगताएं हैं उनको आवेदन करने की तिति से पहले आपको पूर्ण कर लेना अनिवार है यानि कि आप जिस दिन आप आवेदन करेंगे उस तिति तक आपके पास जितने भी दस्पेज या डॉकुमेंट्स कुछ भी आपके पास होना चाहिए बाकी यहां पर कुछ अन्य नियम और सत्य दिगी हैं जिसे आप आवेदन करने से पहले जरूर पढ़ लिजेगा और अगर आप किसी सास के अर्ज सास के संस्थाओं में कारे रत हैं तो आप नियोक्ता का अनापत्ति पर्माट पत्र दस्तावेजों का जो सत्या तक्निकी योगिता का 85% लिया जाएगा और वहीं पर अगर आपके पास अनुभव है तो 15 लिया जाएगा जो प्रती वर्स तिन अंक के आधार पर अधिक्तम 5 वर्स के लिए दी जाएगी वहीं पर अगर आप कोरोना वेसिक महमारी की द्वारान लगातार 6 महा तक सेवा द जाएगे यानि कि कुल मिला कर यहां बात करें दोस्तों तो यहां पर कोई भी एक्जाम आपको नहीं देना है यह सिर्फ और सिर्फ मेरिट बेस के अधार पर सेलेक्शन होने माला है अब बात आती है कि आप आवेदन कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको इनके ऑफिसल वे सुचनाय होंगी निर्देश, आदेश, या पातर, पातर कि सुची या मेरिट सुची यानि कि यहां पर भरती से संब्धित जितने भी जनकारियां दी जाएंगी उससे आप इनके ऑफिसल वेफसाइट पर चेक आउट करते रहेगा दोस्तों इन्होंने यहां पर साप साप कर सकते हैं तो दोस्तों यह रही मुख्यची किस्ता अधिकारी कार्याले जिला बिलासपूर के द्वारा जारी के गए ऑफिसल नोटिफिकेशन के बारे में पूरी जानकारी अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और इस जोब्स लेटेट कर पाएंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भाराल